हेलो एवरीवन, सो आज का हमारा टॉपिक है Electric Flux, right. So Electric Flux क्या होता है, राइट? तो इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे Electric Flux क्या है। जैसे, अ, वन मिनट, जैसे आपको पता है फ्लक्स, फ्लक्स का मतलब लाइक ए क्वांटिटी। जैसे कोई विंडो है, आपको घर में धूप चाहिए, सन चाहिए, तो विंडो में से क्या आएगी, धूप आएगी निकल के, सन आएगा निकल के। या किसी कोई एरिया है उसमें से एक सबमर्सिबल का पाइप है, वाटर का पाइप, उसमें से पानी इकट्ठा हो जाएगा, that is flux. अब यहां पर Electric Flux है, तो इलेक्ट्रिक वर्ड का मतलब है चार्ज एंड फ्लक्स का मतलब होता है quantity. So what do you mean by Electric Flux? So Electric Flux है, Electric Flux linked with a surface is defined as total number of electric field lines, total number of electric field lines passing normally through that surface. मतलब Electric Flux क्या है? Total number of electric field lines passing normally through that surface. किसी भी सरफेस में से total number of electric field lines जाएंगे। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किसको रिप्रेजेंट करती है? Electric field. अब बात आती फ्लक्स किस किस पे डिपेंड करता है। पहली कंडीशन, मेरे पास ये कोई क्रॉस सेक्शन है, राइट। अब इस क्रॉस सेक्शन से ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस गई पास, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किसको रिप्रेजेंट कर रही है? इलेक्ट्रिक फील्ड को। जितनी ज्यादा लाइन जाएंगी उतनी इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी? स्ट्रॉन्ग। इसका मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है? इलेक्ट्रिक फील्ड के। क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से ऑब्वियस सी बात है, अभी जिसमें ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आ गई तो इसका मतलब फ्लक्स क्या होगा? ज्यादा। फिर दूसरी condition, phi directly proportional area, like जैसे मैंने कोई क्रॉस सेक्शन बनाया यहां, अब इसमें से ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पास हुई, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पास हुई, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पास हुई। इसके बाद में मैंने एक क्रॉस सेक्शन ये बना दिया, अब देखो, ये तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर एरिया बड़ा है तो ज्यादा फील्ड पास हुई, एरिया कम है कम पास हुई। इसका मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है? एरिया। दो चीजों पे डिपेंड किया, पहले इलेक्ट्रिक फील्ड पे, एरिया पे, क्योंकि इसमें से पास होनी चाहिए। जितनी ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस उतना ही ज्यादा फ्लक्स, जितना ज्यादा एरिया उतना ही ज्यादा फ्लक्स, इसमें से कम इसमें से ज्यादा। तीसरा, अगर बाय द वे मेरे पास एक सरफेस ये है, इसमें से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो पास हो रही हैं वो कैसे पास हो रही हैं? परपेंडी, मतलब यहां पर थीटा क्या बना? जीरो। क्यों बना थीटा जीरो? रियल में तो यहां पर, अब ये बड़े काम की चीज है यहां पर, राइट, थीटा जीरो। अब सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहां पर एरिया, फ्लक्स के अंदर एक एरिया वेक्टर क्वांटिटी की तरह क्रिएट होता है। क्यों? क्योंकि अब सिंपल सी बात, ये कोई सरफेस है, इस सरफेस पे परपेंडिकुलर, तो normal to the surface area vector होता है। नॉर्मल टू द सरफेस हमारे पास क्या होता है? एरिया वेक्टर, राइट। अगर ये नॉर्मल टू द सरफेस हमारे पास एरिया वेक्टर है तो एक ऑब्वियस सी बात है तो परपेंडिकुलर। अब यहां पर एरिया वेक्टर भी सरफेस पे क्या हुआ? परपेंडिकुलर, इलेक्ट्रिक फील्ड भी परपेंडिकुलर है। तो ये जो एंगल मैंने बनाया वो किस किस के बीच बनाया है? एरिया वेक्टर और दूसरा किसके बीच बना? Electric field. तो this is the angle between electric field and area vector, right. अगर मैं दूसरा बात करूं, फिर मेरे पास ये क्रॉस सेक्शन है हॉरिजॉन्टली ऐसे, अब इसका एरिया वेक्टर ये है, इलेक्ट्रिक फील्ड अब इसमें ऊपर से पास हो गई। अब एंगल एरिया वेक्टर के साथ कितना बनाया? 90 डिग्री। लेकिन इसमें तो फ्लक्स पास ही नहीं हुआ, क्योंकि फ्लक्स तो एरिया में से पास होना चाहिए। आपको धूप चाहिए, सन चाहिए तो विंडो में से पास होके आएगा ना, विंडो को लेटा दोगे तो कुछ नहीं आएगा उसमें से, राइट। इसका मतलब किस पे डिपेंड करता है? एंगल पे भी डिपेंड करता है, राइट। तो अब मैक्सिमम किसमें आ, जब थीटा क्या है? जीरो, और थीटा जीरो पे मैक्सिमम वैल्यू किसकी होती है? कोस थीटा की, राइट। तो Electric Flux डिपेंड किस पे करता है? ई पे, एरिया पे और कोस थीटा पे। तो phi is equal to E A cos theta, directly proportional.
राइट। तो इस पे डिपेंड करता है। या फिर दूसरी चीज, अब यहां पर हमने क्या कहा, Electric flux linked with a surface is defined as electric field lines passing normally through that surface. यानी कि ये एरिया वेक्टर, एरिया वेक्टर क्या होता है, परपेंडिकुलर। तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी नॉर्मली जानी चाहिए। नॉर्मली का मतलब एरिया वेक्टर के साथ जानी चाहिए। एरिया वेक्टर नॉर्मल है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी इसके साथ जानी चाहिए। अगर गलती से इलेक्ट्रिक फील्ड किसी एंगल से आ रही है विद थीटा, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड को नॉर्मली जाना है। अब इलेक्ट्रिक फील्ड कैसी क्वांटिटी, वेक्टर, और वेक्टर को दो कंपोनेंट में ब्रेक करोगे तो यहां पर कौन सा कंपोनेंट आएगा, ई कोस थीटा। तो एरिया वेक्टर के साथ कौन सा आया, ई कोस थीटा। तो phi is equal to E A cos theta. अब यहां पर एक सीधी सी बात, phi electric flux, electric field vector, area यहां पर वेक्टर, और दो वेक्टर के बीच कौन सा एंगल आया, कोस थीटा। तो कौन सी प्रोडक्ट लगी, डॉट प्रोडक्ट। तो phi is equal to E dot A, right. तो डॉट प्रोडक्ट है तो Electric Flux कैसी क्वांटिटी हुई, स्केलर। बिल्कुल डॉट प्रोडक्ट स्केलर क्वांटिटी है। एसआई यूनिट क्या है इसकी, इलेक्ट्रिक फील्ड की क्या है, न्यूटन पर कूलम, और एरिया की मीटर स्क्वायर, राइट। तो सिंपल सी बात है, इलेक्ट्रिक फील्ड ज्यादा जाएंगे तो Electric Flux ज्यादा होगा, एरिया बड़ा होगा तो Electric Flux ज्यादा होगा। और फिर बात करते एंगल, तीन चीजों पे डिपेंड करता है, phi is equal to E A cos theta. इसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें इस, ये तो हमारे पास प्लेन सरफेस है, लेकिन एक कंडीशन ऐसी भी हो सकती है कि सपोज करो हमारे पास ये सरफेस प्लेन ना हो। अगर हमारे पास ये सरफेस प्लेन नहीं है, ये सरफेस इरेगुलर है, राइट, तो हम क्या करेंगे, तो उस केस में सपोज करो मेरे पास ये कि ये इरेगुलर सरफेस है, राइट, तो उस केस में यहां पर आप क्या करोगे, कोई भी एरिया कंसीडर कर सकते हो, कहीं भी एरिया कंसीडर, छोटे छोटे एरिया। ये मैंने डीएस लिया, इसका एरिया वेक्टर सपोज करो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर जा रही है तो ये एंगल क्या बनाया, थीटा। यहां पर भी ये डीएस है, इसका एरिया वेक्टर इस पे परपेंडिकुलर, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर जा रही है। जहां पर भी इलेक्ट्रिक फील्ड जाए तो उसके साथ हम डिफरेंट डिफरेंट में ले सकते हैं, राइट। तो उस केस में फाई इज इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, ई डॉट डीएस इंटीग्रेशन में, क्योंकि जब हम एरिया नहीं निकाल सकते तब हमें किसकी जरूरत पड़ती है, इंटीग्रेशन की, राइट। तो ये फ्लक्स है, जब हमें इरेगुलर शेप है तो छोटा सा एरिया कंसीडर करेंगे। तो इंटीग्रेशन बना इस चीज के लिए, क्योंकि इसका एरिया मैं कैसे निकालूं, नहीं निकाल सकते, बट इंटीग्रेशन से निकालेंगे। हाँ, अगर रेक्टेंगल है, स्क्वायर है, उसका तो हम निकाल देते हैं लेंथ इनटू ब्रेड्थ या साइड का स्क्वायर, बट ये है, तो ये है Electric Flux. तीन चीजों की जरूरत पड़ती है, electric field, area and angle between them. तो ये हमारा टॉपिक है आज का, Electric Flux, right. Thank you.